बहुत तरह की hard disk आती है लेकिन उन सम्में अंतर क्या है और आपके लिए कौन सी इच्छी रहेगी आईए जानते है इस वीडियो में है इंडिकेमर्स मैं हुआई जी आप देखें इंडिकेमर्स चैनल चाहां हम बाग करते हैं games of game PCs की तुखर आपको इंटरसे games of game PCs में सफसाय पर नहीं लेकिए वीडियो की शुरुबात में आपको बता देना चाहता हूं कि SSD बैटर होती है hard disk से क्यों होती है तो उस पर पूरा वीडियो बनाया है इस वीडियो में discuss नहीं कर रहे है उसका link आपको discussion मिल जाएगा लेकिर hard disk बहुत important होती है storage की बात आती है तो hard disk को आप बीट नहीं कर सकते क्योंकि SSD चाहें जितनी भी सस्ती हो जाए hard disk से SSD नहीं होने वाली मैंने अपने NES enclosure के लिए नहीं hard disk खरी दी है यह 12 TV की खरी दी है मैंने Seagate की iron wolf pro अब आप ऐसा समझो 14 TV तो आती है मुझे मिली नहीं मुझे 12 ही मिली तो मुझे 12 लेनी पड़ी और सोला का अनॉंसमेंट हो गया है कि सोला TV की आ जाएगी और अनॉंसमेंट और बाते तो इसकी भी हो रही है कि hammer technology आने वाली है सीगेट के अंदर और वो 20 TV की भी hard disk निकालेंगे by 2020 लेकिन आप कुछ बात कर लें differences की जैसे हम सीगेट की बात कर रहा हूं सीगेट के अंदर कई सारे sections आते हैं hard disk के जैसे इनकी यह मैं आपको दिखा रहा हूं iron wolf अब आने को इनकी iron wolf pro भी आती है और iron wolf एक standard version भी आता है ऐसे ही इनकी desktop के लिए आती है बेरा कूडा जो drive चलती है बहुत popular है और बेरा कूडा के साथ साथ fire kूडा और sky hawk भी आती है तो इन सब में अंतर क्या है और यह pro version में क्या अंतर होता है यह pro वाली कुछ खास होती है क्या आई यह बात करते हैं आगे दोखो यह जो hard drives होती है फिजिकली मजबूत बनाई जाती है जैसे मेरे पास तो यह nest drive है तो इसको और मजबूत बनाना पड़ेगा क्योंकि मैं आप वह बाह बता हूँ drives कैसे काम करती है यह आप सब को पता है इसमें physical component है जो लगातार घूमता रहता है और जो चीज फिजिकली मूव करती है तो वो धीरे धीरे अपने डिग्रेड होना शुरू होती है चाहे वो motorcycle हो गई चाहे हार्ट डिस्क हो गई SSD में कुल moving part नहीं होता यह आप जाते हो इसलिए उसकी long life की guarantee दी जा सकती है लेकिन इसमें moving part होता है तो उसकी death तो होनी होनी है कभी ना कभी तो होगी इससे 10 साल जरूर हो गए है लेकिन यह कभी ना कभी तो मरेगी यह guarantee की बात है तो इस तरह की जो pro drives होती है उन्हें disk भी जो होती है उसके अंदर भी एक firmware होता है और वो software sensors की मदद से यह देखता है कि जैसे नेस drive है इसका guarantee है आप इसको और drives के साथ लगा होगे वो drives भी vibrate करेंगी तो जादा vibration हो रहा है तो इस सब को accommodate कैसे करना है इस drive की life कैसे बढ़ानी है और दूसरा अगर आपको यह सम में नहीं आ रहा है जी ऐसा कोई नहीं है लेकिन मैं लिटली बता हूं फिजिकली प्रो वाली drives होती है और बाहर ही होती है standard से that means इसके अंदर hardware लगा हुआ है लेकिन फिर भी बात कर लेते हैं पैसों में बात कर लो और क्या मिलता है नमरों में ही बात करो यह क्या है जब प प्राइस भी रही है लेकिन फिल हाल अभी मैंने amazon पे चेक है तो घंटा भी नहीं बिखिने 10,000 का अंतर है 10,000 का अंतर तो बहुत बढ़ा अंतर होता उसमें बहुत सोच के चलना पड़ेगा अगर 5,000 का भी अंतर होता तो समझ में आता लेकिन मिलता क्या है आपको आपको warranty मिल जाती है जैसे iron wolf जो standard version आता है वो तो 3 सागी warranty के साथ आती है और ये जैसे iron wolf ये pro version है ये 5 सागी warranty आती है क्यों warranty क्यों वरणटी क्यों साथ दे सकते है क्योंकि उन्हें पता है कि हमने extra hardware लगाया है और ये चलेगी 5 साल से जादा दूसरा को एक्सा पैसे क्यों देगा pro version के किसे चल एक्सा पैसे खर्च करने की जब चीज एक ही मिल लई है इवन बात ये भी कर लो ये तो nest drives है iron wolf तो बैराग मूडा जो desktop वाली है फिर तो वो भी prefer किया सकती है अभी बात करते हैं उसके बारे में भी लेकिन बात ultimately ये ही आयाती है कि आपको कितनी फिकर है जैसे मुझे अपने data की फिकर है और मैं जादा चुल नहीं पालना चाहता है मैं चाहता हूँ वो चले और मुझे थोड़ी कोई guarantee दे जो data servers वाले भी लोग हैं उनने भी चाहिए guarantee सी चाहिए होती है तो पैसे देने को राजी है क्योंकि वो मुझे मुसीबत कम हो रही है और जो brand है उसे भी पता है कि कोई है जिसको अगर हम जादा पैसे मांगेंगे तो वो दे देगा और अगर हम hardware देते हैं तो लेने को तयार है तो brand भी जो है वो इस तरह की चीज़े तयार करता है फिर brand को यह पता है पैसे कमाने है तो ऐसी चीज़ बेचो जो सस्ती हो अब desktop के लिए आती है बेरा कूड़ा अब बेरा कूड़ा और iron wolf के अंदर क्या अंतर है मैं आपको यह बताता हूँ कोई भी कंपनी होगा ही सीगेट डव्लूडी उन सबके में एक ना एक ऐसी hard disk होती है जो उनका असली दालूटी चलवाती है वो जैसे कि आप जानते हो डव्लूडी ब्लू है ऐसी सीगेट के अंदर पैरागूडा आती है बड़ी पॉपलर है Amazon पे आप देखना बड़ा पॉपलर है उसमें यह होता है कि आपके desktop के लिए है वो उसमें तेजी से आपका जब input output होता है वो तेजी से होगा और वो regular use के लिए है जैसा होनी चाहिए desktop में नेस डाइव इसका तो इससाफ होता है कि 24-7 चलनी है लगातार चलनी है तो इनको बताओ vibration के हिसाब से इनको बनाओ कि लगातार इनसे data fetch नहीं किया जाएगा इनसे कभी-कभी data fetch किये जाएगा लेकि चलेंगी लगातार ऐसे ही सीगेट की Skyhawk है Skyhawk में क्या है वो CCTV के लिए बनी है क्योंकि आपको लगातार footage उस पर write होती जाएगी और delete होती जाएगी वो बनी लगातार चलेगी भी और उस पर read and write भी लगातार होंगे क्योंकि नेस डाइव से लगातार read and write नहीं हो रहा न आप रोज इस पर कुछ लिखते हो और मिटाते नहीं हो इस पर कुछ रहता है कभी कभा है read कर लेते हो पर कभी कभा है write कर लेते हो लेकिन जो CCTV वाली है उस पर लगातार video write हो रहे है और लगातार उस पर read भी हो रहे है पर delete भी हो रहे है फिर पावर मेनेजमेंट कैसे समालना है जैसे ये नेस ड्राइब्स हैं इनको लगातार पूरी पावर पे चलाने से फाइदा क्या है जब ये नहीं यूज हो रही है ये अब एक टाइम है जो फर्मवेर ने नोटिस कर लिया है कि रात हो जाती है तब जादा यूज नहीं होती है तो उस समय वो पावर डाउन कर लेता है तो फर्मवेर में भी एफेक्ट पड़ता है इसलिए अगर आप कुछ ले रहे हो जैसा डेस्टॉप के लिए ले रहे हो तो बैराकूड़ा ही लोगे सस्ती भी पड़ती है और नेस के लिए आप ले रहे हो तो इस तरह की आईरन वॉल्फ या आईरन वॉल्फ प्रो आती है लेकिन यहां मैं एक बात बता दूँ आपको ये है तो है ही लेकिन कंपनीो की मारकेटिंग की भी थोड़ी बात हो जाती है कभी कभी लोग यह भी कहतें पांपांग साल चलाई है कोई फरक नहीं पडा लगाने वाले मैं इसको भी डेस्टॉप में लगा ल commandments भर्ब्लम नहीं हो जाएगी यह मस चलेगी लोगों ने किया भी है पास्ट में लेकिन फिर आपके उपर बात आती है कि आप experiment कितना करना चाहते हो अगर डाटा से प्यार है और जो चीज जिसके लिए बनी है तो वो उसके लिए ही फिर यूज करनी चाहिए ऐसे ही इन सारी ड्राइवस के अंदर फे सीगेट की तरफ से फायर पूडा भी आती है जो उनकी SSHD है अब SSHD मुझे तो कुछ खास पसंद नहीं है इसलिए आप SSD और HDD का कॉमिकेशन करो वो ज्यादा बेटर है SSHD इतने अची नहीं लगती लेकि फिर भी एक आती है और इन सारी ड्राइवस के अगर आपको लिंग चाहिए हो ना तो वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा ये external hard desk और ये जो है iron wolf pro आप खुद ही आगे चेक कर लो के कैसी है और वैसे मैं तो NES drives की बात कर रहा हूँ और SSG drives की बात कर रहा हूँ और भी गई तरना की drives की बात कर रहा हूँ लेकिन अगर आप desktop बना रहे हो ना तो Seagate की बैरा कूडा भी बहुत अच्छी है वो खुद 12-12 TV की और भविश में 20-20 TV वाली hard desk की ज़रूनत क्या होती है देखो ये तो NES drive हम लोग को चाहिए होती है क्योंकि हमें NES enclosures में लगाने होती है मेरे वाले में तो Assister में 2 ही है तो मेरे को जतनी भी maximum इसकी capacity चूसनी है वो maximum hard desk लाग ही मिलेगी आपको मैं दिखा चुका साथ में ये भी फरक पड़ता है कि आप कौन से RAID में चलाओगे RAID 0 तो speed के लिए होता है लेकिन RAID 5 10 वगरा हो redundancy के लिए होती है उसमें जैसे आपको तो यह लगता है ना कि यह 12 TV की है 12 TV की है 14 TV हो गए लेकिन आपने RAID 10 में RAID 5 में लगाया तो security के लिए भी होती है RAID तो उसमें जो storage होती हो कम हो जाती है जैसे total ता आपका 24 लेकर 24 नहीं मिलेगा अब आपको कम मिलेगा तो इसलिए जो maximum capacity हो सकती है वो ही खरीदनी चाहिए अगर आपको maximum फाइदा उटाना है अपने NAS enclosure का और एक बात बता हूँ NAS की बात चल लगी है तो डिमेंड करता है आप प होती है या पर आप एक और काम कर सकते हो आप एक खरीदो ही नहीं आप अपने पैसे बचा लो और आप अपनी NAS खुद बनाओ और पैसे लगाओ storage में क्योंकि भाई ये भी महंगा होता है और ये भी महंगा होता है दोनों आप शायद ना खरीद पाओ देखिए मेरे पास ज जमाने से हार्ड डिस्क आ रही है वही फोम फेक्टर है 3.5 इंच का नॉर्मल जो चलता है सारी हार्ड डिस्क में चाहाँ आप एक टीबी की खरीदो चाहाँ ये बारा टीबी की करीदो और बविश्य आने वाली बीस टीबी की खरीदो वैसे आपको बताओं मैंने सीगेट तो ये है कि इसी 3.5 इंच के फोम फेक्टर में और स्टोरिज कैसे गुसेडी जाए अभी कुछ साल पहले ही आ रही थी 8 टीबी की फिर 10 फिर 12 फिर 14 16 और 20 की भी बात बार है वो आएगी 20 वाली तो अल्टिमेटली बात इस पे आ जाती है कि आपका ब्रैंड कौन सा फेवर से उपर तो दाल लोगों ने अपने रिव्यू छोड़े हैं सोचो कितनों ने खड़ी दी होगी लाखों में सीगेट का एक्स्टरनल ड्राइब में सिक्का चलता है और आपको बताऊं यह मैं आपको बात क्यों बता रहा हूं मैं आपको बताऊंगा यह देवका मेरे पास एक एक्स्टरनला हाट ड्राइब है यह है करीबन दस साल से भी जादा पुराणी मैंने इसे रिजिस्टर किया सीगेट की वेबसाइट पे अभी दो-तीन साल पहले तो उन्होंने तो उसका मॉडल नंबर भी नहीं पैचाना सीरियल नंबर से पैचान गए और रिजिस्टर तो एक ब्रैंड पे वरोसा बन जाता है इसलिए मैं सीगेट की खरीता हूं नौर्मली और आप भी जा सकते हो अपने फेवरिट ब्रैंड के साथ थोड़े से रिव्यूस चेक करो अपना फेवरिट ब्रैंड चूज करो आप बागी वीडियो भी जो मैंने आपको बताया न वीडियो में उसके भी लिंक आपको डिस्क्रिक्शन में मिल जाएंगे तो चेक कीजिएगा वीडियो चला हो तो लाइक करें चैनल में पहली वारा तो सबस्क्राइक में हूँ आइजी आप देखते हैं निक मिर्चा है मैं मिलता हूँ आपको लिडियो में तब तक लिको बाय टादा